Hello everyone, welcome you all the strugglers on your own channel the Unlimited Struggler. आप सभी स्ट्रगलर्स का आपके अपने चैनल The Unlimited Struggler में एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। ICT की सीरीज़ में आज हम डिस्कस करेंगे Computer Networks के बारे में। Computer Networks क्या होते हैं, कितनी तरह के होते हैं, किस तरह से नेटवर्किंग एस्टेब्लिश की जाती है और कौन-कौन से नेटवर्क जो है जनरली हम एक्सेस करते हैं, इसी के बारे में आज का हमारा डिस्कशन रहेगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगी कि हमारे चैनल The Unlimited Struggler को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट कर लें ताकि आपको हर आने वाले लेटेस्ट वीडियो की इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिल जाए। हमारा फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज है The Unlimited Struggler के नाम से, उसको लाइक करें और फॉलो करें ताकि एजुकेशन सेक्टर से रिलेटेड हर लेटेस्ट अपडेट जो है वो आप तक जल्दी से जल्दी पहुंचे। हैंड रिटन नोट्स Paper 1 और पेपर 2 मैनेजमेंट के सॉफ्ट फॉर्म में और हार्ड फॉर्म में दोनों तरह से अवेलेबल हैं, बिल्कुल मिनिमम प्राइसेस पे। अगर आपको चाहिए तो आप दिए गए नंबर से कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, आपको नोट्स दिलवाए जाएंगे। तो आइए डिस्कस करते हैं Computer Networks. सबसे पहले बात करेंगे Computer Networks होते क्या है। देखिए, एक नेटवर्क की जब बात आती है तो नेटवर्क में हमारे माइंड में ये आ जाता है कि नेटवर्क जो जुड़ा हुआ हो, बहुत सारी चीज़ें जब एक साथ जुड़ी हों। तो Computer Network की जब हम बात करते हैं तो Computer Network भी कुछ ऐसा ही होता है जब नंबर ऑफ़ कंप्यूटर्स किसी ना किसी मैकेनिज्म की हेल्प से, with the help of wires, with the help of connectivity, with the help of other devices जोड़े जाते हैं एक साथ, ताकि उनके बीच में एक कनेक्टिविटी बना रहे in order to perform certain functions, कुछ काम करने के लिए, कुछ टास्क परफॉर्म करने के लिए, कुछ प्रोग्राम्स करने के लिए और डाटा शेयरिंग के लिए, मेमोरी शेयरिंग शेयरिंग के लिए हम जो है उन कंप्यूटर्स को जोड़ते हैं। तो जब हम उन कंप्यूटर्स को जोड़ते हैं with the help of various devices and wires, तो उसको हम नेटवर्क कहते हैं। जब बात आती है डाटा ट्रांसमिशन की, डाटा शेयरिंग की, तो उन वायर्स की हेल्प से और जो अदर डिवाइसेस हम यूज़ करते हैं उनकी हेल्प से हम कुछ ना कुछ चीज़ें शेयर करते हैं, उसको हम कंप्यूटर नेटवर्क शेयरिंग बोलते हैं। Computer Networks जो है वो बहुत तरह के होते हैं, आ, कुछ एक हम डिस्कस करेंगे जो इंपॉर्टेंट वन है। सबसे पहले बात करेंगे LAN की। LAN होता है Local Area Network. आपको ये जो फुल फॉर्म्स हैं वो बिल्कुल याद रखनी है और इनके करैक्टरिस्टिक्स याद रखने हैं, क्योंकि यहाँ से जनरली क्वेश्चन बनता है। Local Area Network में क्या होता है? Local Area Network में कुछ एक कंप्यूटर्स, नंबर ऑफ कंप्यूटर, जैसे मान लीजिए एक कमरे के अंदर 50 कंप्यूटर सिस्टम है। जनरली साइबर कैफ़े का हम एग्जांपल लेंगे, या हम बात करें एक क्लासरूम की, कंप्यूटर क्लासरूम की, जिसमें बहुत सारे कंप्यूटर्स जो हैं with the help of LAN wire, हम जिसको बोलते हैं LAN वायर, उसके साथ जोड़े जाते हैं ताकि उनके बीच में जो है वो कनेक्टिविटी बनी रहे। अब वो सेम लोकेशन पे होंगे और वो LAN वायर की हेल्प से वो जोड़े जाएंगे, वो कंप्यूटर, उसको हम Local Area Network या LAN कहते हैं। दूसरा आता है wide area network. Wide area network का मतलब है जब हम, same is the case here कि लेकिन यहाँ पे जो यूज होता है, यहाँ टेलीफोन वायर्स होती हैं और टेलीफोन वायर्स की हेल्प से जो है वो कनेक्टिविटी दी जाती है। जैसे हम क्या करते हैं, ब्रॉडबैंड कनेक्शन लेते हैं तो वहाँ पे टेलीफोन वायर्स का यूज़ होता है और with the help of telephone wire जो है वो कनेक्टिविटी हमें दी जाती है। जब हमारे पड़ोस में कोई दूसरे मकान वाला जो है पर्सन वो ये ब्रॉडबैंड कनेक्शन लेता है तो उसको भी उसी टेलीफोन वायर से जो है वो कनेक्टिविटी दी जाती है और उसको एक और अलग सा एड्रेस दिया जाता है, आईपी एड्रेस, हमारा अलग आईपी एड्रेस होता है। तो मतलब हमारा जो सर्विस प्रोवाइडर है, Internet सर्विस प्रोवाइडर है, वो कोई टेलीफोन ऑपरेटर होगा जो with the help of telephone wires हमें कनेक्टिविटी देगा और इस तरह से उस पर्टिकुलर लोकेशन पे नंबर ऑफ Computer Networks जो या नंबर ऑफ कंप्यूटर्स को हम जोड़ते हैं। इसके बाद बात आती है MAN की। MAN होता है Metropolitan Area Network. ये जनरली सिटीज़ में होता है। जब एक बड़े सिटी को या बड़े नगर को, बड़े टाउन को हम with the help of wires बोल लो, टेलीफोन वायर्स बोल लो, हम जोड़ते हैं ताकि उनके बीच में Internet कनेक्टिविटी बन जाए। अच्छा, अब ये जनरली हम बोलते हैं कि जी इसमें WAN में और MAN में क्या डिफरेंस है। WAN में और MAN में डिफरेंस है एरिया का, जियोग्राफिकल एरिया का। MAN में बहुत बड़ा जियोग्राफिकल एरिया होता है, LAN में छोटा एरिया जो है वो कवर किया जाता है। इसके बाद आता है Campus Area Network, CAN जिसको बोलते हैं। Campus Area Network, जैसे कि हमारे पास कैंपस आ रहा है, कैंपस वर्ड यूज़ हो रहा है। कैंपस वर्ड जनरली जैसे हम बात करें, एक यूनिवर्सिटी है, उसके डिफरेंट स्कूल्स हैं, डिपार्टमेंट्स हैं, तो उसका एक सर्वर होगा। वहाँ से हम उस पूरे यूनिवर्सिटी के जितने भी डिपार्टमेंट है, जितने भी बिल्डिंग्स हैं, वहाँ पे जो भी कंप्यूटर नेटवर्किंग होगी उस एक जगह से होगी, तो उस एरिया को एक प्रॉपर हम नेटवर्किंग देंगे, उसको हम Campus Area Network जो है बोलते हैं। यहाँ पर भी LAN का यूज़ होता है और ये भी Local Area Network होता है, इसको हम generally local area network pronounce कर सकते हैं। लेकिन ये एक पर्टिकुलर बिल्डिंग हम बोल सकते हैं या ये नंबर ऑफ बिल्डिंग्स जो एक ही सर्वर के अंडर आती हैं, जो एक ही ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट है, वहाँ पे CAN जो है वो आता है। इसके बाद बात आती है WLAN की, wireless local area network. WLAN जैसे हम बोलें कि वाईफाई यूनिवर्सिटी है या किसी यूनिवर्सिटी या किसी कॉलेज कैंपस पूरा जो है वो वाईफाई से लेस है, तो वहाँ पे क्या होता है, वो Wireless Area Network होता है। आपको वहाँ पे LAN वायर का यूज़ नहीं होता है, कनेक्टिविटी के लिए LAN वायर ज़रूरी नहीं होती है। वहाँ पे with the help of wireless network या वाईफाई की हेल्प से जो है आपको नेटवर्क जो है वो मिल जाता है। लेकिन वहाँ पे आप उसका ऑर्गेनाइजेशन का या आप उस कैंपस का या आप उस इंस्टीट्यूशन का पार्ट होने चाहिए, आपको एक यूजर आईडी पासवर्ड दिया गया होगा, उसको आप एक्सेस करके कनेक्टिविटी जो है वो ले सकते हैं। इसके बाद आता है PAN, personal area network. Personal area network हम सिंपली बोल सकते हैं जब हम अपने मोबाइल फ़ोन से हॉटस्पॉट क्रिएट करते हैं और उससे नेटवर्क करते हैं, उससे अपने लैपटॉप को जोड़ते हैं या कंप्यूटर को जोड़ते हैं, डेस्कटॉप को जोड़ते हैं या किसी दूसरे पर्सन को जो है हम नेटवर्किंग जो है वो देते हैं ताकि वो भी Internet का यूज़ कर सके और हम भी Internet का यूज़ कर सकते हैं ऑन रिक्वेस्ट, या हम अपने ही सिस्टम को जो है या अपने ही मोबाइल दूसरे मोबाइल फ़ोन को Internet देते हैं, तो इसको हम Personal Area Network बोलते हैं, जो हमारे हम खुद क्रिएट करते हैं एक नेटवर्क। इसके बाद आता है storage area network. Storage area network को हम स्टोरेज सर्वर एरिया नेटवर्क भी बोलते हैं। सर्वर एरिया नेटवर्क का मतलब है जब एक पर्टिकुलर सर्वर से हम डिफरेंट कनेक्टिविटी देते हैं, डिफरेंट कनेक्शंस देते हैं, आ, किसी पर्टिकुलर एरिया बोल लो, एक पर्टिकुलर बिल्डिंग बोल लो, एक पर्टिकुलर कैंपस में बोल लो, तो वहाँ पे सर्वर एरिया, उसका सर्वर एक होगा, लेकिन कनेक्टिविटी पूरे कैंपस में जो है वो होगी। इसके बाद हम डिफाइन करेंगे Internet को। Internet क्या है? Internet एक हम बोल सकते हैं वर्ल्ड वाइड वेब की हेल्प से चलने वाला एक ऐसा नेटवर्क है जिससे हम डाटा शेयरिंग करते हैं, जिससे हम कुछ भी मेमोरी शेयर करते हैं, जिससे हम डिफरेंट सर्च इंजन फंक्शंस या टास्क परफॉर्म कर सकते हैं और कोई भी नॉलेज जो है with the help of computer access कर सकते हैं, उसको हम नेटवर्क सॉरी Internet बोलेंगे। अब बात आती है Intranet क्या होता है। देखिए Internet जो है वो सबके लिए ओपन है, उसको कोई भी एक्सेस करता है उसकी कीमत चुका करके। जैसे ही हम मोबाइल फ़ोन पे जो है वो रिचार्ज करवाते हैं और गूगल चलाते हैं या कोई भी और वेबसाइट जो है वो एक्सेस करते हैं, कोई भी सर्च इंजन एक्सेस करते हैं। Internet Intranet की जब बात आती है तो Intranet का मतलब है एक बाउंडेशन उसमें होगी, एक लिमिटेशन उसमें होगी। जैसे मान लीजिए मैं बात करता हूँ यहाँ पे एक ऑर्गेनाइजेशन की, आईसीआईसीआई बैंक की। तो आईसीआईसीआई बैंक में आप अपना लैपटॉप, अपना कंप्यूटर वहाँ पे नहीं कनेक्ट कर सकते उनके नेटवर्क के साथ। उसके लिए आपको परमिशन लेनी पड़ेगी आईसीआईसीआई बैंक वालों से एक रिक्वेस्ट करके, और वो भी अप्रूवल्स के थ्रू आएगी, तब जा कर के आपका सिस्टम जो है वो उनके Internet से चल पड़ेगा। अगर आप उनकी LAN वायर का यूज़ करते हैं, हालांकि उसमें Internet कनेक्टिविटी होगी, लेकिन उनके LAN वायर को आप अपने पर्सनल सिस्टम पे के साथ यूज़ करते हो तो वो नेट नहीं चलेगा जब तक आपको वो एक्सेस नहीं देंगे। तो उसको बोलेंगे Intranet, जो एक ही ऑर्गेनाइजेशन में चलता है। अब पूरी कंट्री में, पूरे इंडिया में आईसीआईसीआई बैंक के जितने भी बैंक्स हैं वहाँ पे Intranet नेटवर्क है। वो बैंक एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है with the help of IP address, और वो अपने आप में एक्सचेंज कर सकते हैं। बाहर का कोई भी सिस्टम वहाँ पे Internet एक्सेस नहीं कर सकता, ना तो वाईफाई के थ्रू और ना ही LAN वायर के थ्रू। इसके बाद बात आती है Extranet की। Extranet इसके अपोजिट होता है, जहां पे मैंने बात की आईसीआईसीआई बैंक की, तो आईसीआईसीआई बैंक का Internet कनेक्शन है पूरे इंडिया में। लेकिन Extranet की हम जब बात करते हैं तो यहाँ पे आता है collaboration with other partners, other organisation. जैसे मान लीजिए आईसीआईसीआई बैंक और एचडीएफसी का आपस में कनेक्टिविटी है, Internet कनेक्टिविटी, जिससे वो एक्सचेंज करते हैं डिफरेंट ट्रांजैक्शन को, उनके बीच में कोई ट्रांजैक्शन एस्टेब्लिश होती है, कोई बिजनेस ऑपरेशंस परफॉर्म होते हैं। तो जब within two organisation, three organisation और मल्टीपल ऑर्गेनाइजेशन जो है वो Internet कनेक्टिविटी होती है, उसको हम Extranet कहते हैं। इसके बाद बात आती है virtual private network. Virtual private network को हम VPN भी बोलते हैं। अब इसमें क्या होता है, इसमें डिफरेंट नोड्स की हेल्प से, ठीक है, कनेक्टिविटी होती है वर्चुअली। वर्चुअली मतलब कि large number of system, large number of क्या कहते हैं desktops, large number of computer जोड़े जाते हैं, लेकिन विदाउट फिजिकल वायर। जैसे मैंने आपको वाईफाई का एग्जांपल दिया, उसको हम Virtual Private Networks बोल सकते हैं। तो ये था जी आज का टॉपिक। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for listening, thanks for watching. Like करें वीडियो को अगर अच्छा लगा तो कमेंट जरूर करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें The Unlimited Struggler को। अगर आपकी कोई क्वेरी होती है आप मुझे मेल कर सकते हैं S K Sankhyan triple six at the rate Gmail dot com पर, कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं seven six two seven zero nine six one six two पे। Thank you, thanks a lot.